हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
आप सभी ने एक कहावत जरूर सुनी होगी, सौ सुनार की और एक लोहार की। देखो, सब अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं काम कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए, लेकिन कुछ काम साइलेंटली आप करते रहें तो अच्छा है, जैसे इन्वेस्टमेंट। छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट आपको एक दिन काफ़ी बड़ा बना देंगी। आप अपना काम रेगुलर करें, बाकी टेंशन को आप अपने दिमाग से निकाल दें। चलिए बढ़ते हैं आज की कंपनी शेयर की तरफ, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Country Condo Limited कंपनी का primary business sale of plots under real estate segment में है। सबसे पहले हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ चलते हैं, जहां प्रोमोटर्स की होल्डिंग 53.86% हमें देखने को मिली, जो लास्ट क्वार्टर एंड में 54.06% थी। साथ ही शेयर गिरवी एक भी नहीं है। कंपनी पर डेट 73 लैक्स का है, जबकि फ्री कैश फ्लो ही 1.56 करोड़, वहीं एनुअल प्रॉफिट 62 लैक्स और क्वार्टर थ्री में प्रॉफिट 9 लैक्स का था। ये सब कुछ देखकर हम कंपनी को ऑलमोस्ट डेट फ्री कंसीडर कर सकते हैं। शेयर का करंट प्राइस 2.15, बुक वैल्यू 2.49, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.86 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। कोविड के इम्पैक्ट से शायद ही कोई कंपनी बची होगी और ये भी कहाँ बचने वाली थी, क्योंकि कोविड आने के बाद से काफ़ी लोगों की जॉब और फाइनेंशियल कंडीशन पर काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा। वैसे तो कंपनी का प्रॉफिट फिर भी कंसिस्टेंट है, चाहे वो क्वार्टर टू क्वार्टर की बात हो या फिर ईयर टू ईयर की। सिर्फ 17 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी का शेयर 52 वीक रेंज में हाई 4.80 और लो 0.90 रहा। अभी अपॉर्चुनिटीज़ हैं ग्रो होने की कंपनी के पास। Return on capital employed 7.15%, return on equity 3.30% और अर्निंग पर शेयर 0.06 है। काफ़ी छोटी कंपनी होने के रीज़न से रिस्क बना रहता है कंपैरिजन टू लार्ज और mid cap stocks. Last three years का रिटर्न ऑन इक्विटी लो होने के साथ लास्ट फाइव ईयर्स से सेल्स ग्रोथ भी कुछ अच्छी नहीं रही, जहां कोविड भी एक रीज़न रहा। बाकी आप अपनी सेविंग्स को अच्छे से डाइवर्सिफाइड करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.